Hello and welcome back to the channel बच्चों, I am Neha Singh और अभी तक हम arithmetic mean का कैसे हम इंडिविजुअल सीरीज़ और डिस्क्रीट सीरीज़ में हम mean फाइंड आउट करते हैं, हम ये कर चुके हैं। अब आज की वीडियो में हम लोग Continuous series में देखेंगे कि mean कैसे फाइंड आउट करते हैं by direct method, by shortcut and by step deviation method. तो मेरी वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो Continuous series कौन सी सीरीज़ हो जाएगी जिसमें इस तरीके से क्लास इंटरवल्स गिवन होते हैं। हम इस तरीके के क्लास इंटरवल्स पहले भी देख चुके हैं, इनको हम इनका कन्वर्जन भी सीख चुके हैं, सही है। तो ये होते हैं इस तरीके के जो दिए होते हैं, इनको हम बोलते हैं Continuous series. अब Continuous series में हम कैसे निकालते हैं, देखो बच्चों, ये तो हमारा एक्स हो जाएगा मार्क्स, ठीक है, क्योंकि जो जो सिर्फ इंडिविजुअल सीरीज़ थी उसी में ही स्टार्टिंग में जो वन टू थ्री फोर जो ए बी सी डी आई थी वही एक ऐसा था जिसमें हमने उसको कोई मार्किंग नहीं दी थी, उसके बाद एक्स एफ ही लेने हैं हमें, ठीक है। तो हमारा मार्क्स तो हो जाएगा एक्स और ये हमारा यहाँ पर जो है ये इसको हम फ्रीक्वेंसी बोलेंगे, ओके। यहाँ तक कोई डाउट नहीं होगा। अब आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है, यहाँ पर हम इसके लिए हम निकालेंगे मिड वैल्यू, ठीक है। मिड वैल्यू यहाँ पर निकालते हैं Continuous series में, जो यहाँ पर बच्चों की वन है ना sigma F M, F X नहीं एफ एम, तो ये जो एम है इसको हम बोलते हैं मिड वैल्यू, ठीक है। तो मिड वैल्यू यहाँ पर निकालेंगे और फिर उन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे और फिर हम उसका सिग्मा यानी कि टोटल निकाल देंगे और उसके बाद हमारा एक्स बार यानी कि mean निकल आएगा, सिंपल। तो सबसे सबसे पहले देखो मिड वैल्यू कैसे निकालेंगे, जीरो और फाइव है तो zero plus five upon two, तो ये हो जाएगा टू पॉइंट फाइव। तो पहला हमारा आ गया टू पॉइंट फाइव, फिर फाइव प्लस टेन फिफ्टीन, फिफ्टीन का आधा करोगे तो सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है। और फिर टेन प्लस टेन प्लस फिफ्टीन हो जाएगा हमारा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को हाफ करोगे तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ठीक है। तो इस तरीके से हम देख पा रहे हैं पाँच पाँच के डिफरेंस से हमारा मिड वैल्यूज आ गया है। अब सिंपल एफ और एम मल्टीप्लाई कर दो इन दोनों को, ठीक है। टू फाइव ज़ा टेन तो ये हो गया फाइव, एट फाइव फोर्टी, और ये हो इस तरीके से आप इनको eight multiplied by seven point five, ठीक है, eight multiplied by seven point five, तो ये आ गया हमारा sixty, sixty six multiplied by twelve point five, तो ट्वेल्व फाइव ज़ा ट्वेल्व, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थ्री सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, वन सिक्स वन ज़ा सिक्स, सेवेंटी फाइव, हटा दो, ठीक है। फिर आ गया हमारा seventeen point five multiplied by ten, तो ये आ गया हंड्रेड एंड सेवेंटी फाइव, Twenty two point five multiplied by four, four five ज़ार ट्वेंटी, टू फोर टू ज़ार एट, नाइन टेन, वन, फोर टू ज़ार एट, नाइन, नाइन्टी। अब इनको हम टोटल कर देंगे तो ये आ जाएगा 405। तो हमारा sigma F M is equals to 405 और सिग्मा एफ चाहिए तो इसको हम सिग्मा को कर लेंगे टोटल, तो ये आ जाएगा हमारा, देखो 10, इस तरीके से पैर बनाओ, टेन ट्वेंटी, सॉरी टेन ट्वेंटी और सिक्स प्लस फोर टेन, तो ये आ जाएगा 30। तो हमारा सिंपल हो गया। अब निकाल दो, X bar is equals to sigma F M upon sigma F. Sigma F M क्या है 405, सिग्मा एफ क्या है 30, बस डिवाइड कर दो इनको, हमारा एक्स बार हो जाएगा 13.5। ठीक है, तो इस तरीके से बच्चों हमारा मीन एक्स बार जो है वो 13.5 निकल के आ जाएगा। अब ये जो मिड वैल्यू है ना बच्चों, ये हम तीनों ही मेथड में देखेंगे, यानी हमने डायरेक्ट में तो देख ही लिया, इवन शॉर्टकट और इवन Step deviation में हमें ये मिड वैल्यू निकालनी होती है। ठीक है, तो इसी तरीके से अब हम देख लेते हैं हमारे बाकी के मेथड्स। तो बच्चों फटाफट से शॉर्टकट मेथड भी देख लेते हैं। तो हर बार की तरह इसमें एक छोटा सा ही चेंज आएगा, जो हमारा ए है अज्यूम्ड mean है वो आ जाएगा और यहाँ पर x या m की जगह d आ जाएगा, सिंपल। अब क्या करेंगे, यहाँ पर सेम तरीके से ही निकालेंगे, जो भी अज्यूम्ड mean से हम निकालते थे d वैसे ही निकालेंगे, लेकिन अब यहाँ से x हमारा जो क्लास इंटरवल है वहाँ से ना कम, अ, क-, करके कैलकुलेशन मिड वैल्यू से करेंगे, यानी कि m से हम निकालेंगे। ठीक है, Continuous series में जो d है वो निकलेगा m माइनस ए। ठीक है, तो अब m माइनस ए निकलेगा तो जाहिर सी बात है कि जो हमारा, अ, जो अज्यूम्ड mean है वो भी हम यहीं से लेंगे। तो हम एक काम करते हैं, ये बीच का है इसको ही ले लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे दो और यहाँ पे दो का डिफरेंस रह गया, तो हम अज्यूम कर लेते हैं 12.5 को अपना mean. अब इसको माइनस करके हम दिखा देंगे m माइनस ए यानी 2.5 माइनस 12.5, तो ये क्या, क्या आ जाएगा 10। ठीक है, 7.5 माइनस का 10, 7.5 12.5 आ जाएगा माइनस का 5, 0, 17.5 माइनस 12.5 यानी 5, 22.5 माइनस 12.5 यानी कि ट्वेल्व पॉइंट सॉरी फाइव यानी कि 10। ठीक है, सिंपल। अब देखो, अब हम निकाल लेंगे अपना, इससे हमें कुछ लेना देना नहीं, अब बस डी ए निकाल आया तो एफ डी निकाल दो। ठीक है, एफ और डी मल्टीप्लाई कर दो, माइनस का 28 मल्टीप्लाइड बाय 5 माइनस का 40, 0, 10 मल्टीप्लाइड बाय 5 50, 4 मल्टीप्लाइड बाय 10 फोर्टी। अब इसका निकाल लो, सिग्मा एफ डी चाहिए हमें तो इसका टोटल निकाल लो। फोर्टी से ये हट गया तो फिफ्टी और ये हो गया हमारा टोटल थर्टी। तो हमारा जो एफ डी है वो निकल के आ जाएगा थर्टी। सिंपल। अब निकाल दो कैसे, X bar is equals to A plus sigma F D upon sigma F. Sigma F हमें मालूम ही है थर्टी है, ए हमने ट्वेल्व पॉइंट फाइव लिया था तो twelve point five plus sigma F D thirty, sigma F B thirty, तो ये हो गया वन, आ गया thirteen point five. Simple. X bar हमारा शॉर्टकट मेथड से भी आ जाएगा थर्टीन पॉइंट फाइव। सिंपल है, बस अब यहाँ पर छोटा सा डिफरेंस ये आ गया कि सारी चीज़ें जो अब हम कैलकुलेट करी है हमने मिड वैल्यू से करी है। ऑब्वियस है ना बच्चों, यहाँ से हम यहाँ पे कैसे निकाल पाएंगे, हमें एक सिंगल नंबर की ज़रूरत है, तो वो सिंगल नंबर की कैलकुलेशन के लिए ही बच्चों यहाँ पर मिड वैल्यू का काम होता है, मिड वैल्यू निकाला जाता है। और फिर फर्दर जो डिस्क्रीट में जैसे हमने देखी थी कैलकुलेशन, वैसे ही Continuous series में भी कैलकुलेशन सेम चलेगी बिल्कुल। अब बच्चों फटाफट से last method step deviation method में और देख लेते हैं Continuous series को हम कैसे सॉल्व करेंगे। इसमें भी सिंपल एक सिर्फ एक छोटा सा डिफरेंस आ जाएगा, एफ डी डैश आ जाएगा और सी आ जाएगा। अब यहाँ पर सी जैसे कि हमने देख लिया था कि मिड वैल्यू से ही यहाँ पे सारे कैलकुलेशंस हो रहे थे, ठीक है, लेकिन अब हम सी कैसे निकालते थे, हम डी के हिसाब से निकालते थे। तो अब हमारा डी टेन फाइव फाइव टेन है, तो हम आराम से देख सकते हैं कि हमारा जो सी है उसको हम फाइव ले लेते हैं, ठीक है। तो आप बस इसको डिवाइड कर लो। डी डैश कैसे निकलेगा, डी डैश निकलेगा D upon C, D upon C यानी कि माइनस टेन अपॉन फाइव क्या आ जाएगा, माइनस का two, minus five upon five क्या आ जाएगा, one, zero, five upon five one और आ जाएगा ये टू, ठीक है। अब बस सिंपल एफ डी डैश कर दो, एफ यानी कि टू मल्टीप्लाइड बाय माइनस फोर तो आ जाएगा माइनस का फोर, एट वन ज़ा, ये भी माइनस का है, एट वन ज़ा आ जाएगा माइनस का एट, ठीक है। अब इसके बाद सिक्स जीरो तो जीरो, टेन वन ज़ा टेन और फोर टू ज़ा एट, इसको कर लो आप डिवाइड, उसको कर लो टोटल, एफ डी डैश आ जाएगा सिग्मा का, तो एट से तो एट ये हट गया, टेन माइनस का फोर तो ये आ गया हमारा सिक्स, ठीक है। सिग्मा एफ डी डैश हो गया हमारा सिक्स, सिंपल है। अब डाल दो भाई फॉर्मूला में, X bar is equals to A plus sigma F D dash upon sigma F into C. A twelve point five, कोई कंफ्यूजन ही नहीं है, सिग्मा एफ डी डैश सिक्स हो गया, एफ हो गया हमारा थर्टी और फाइव हो गया सी। सॉल्व कर दो फटाफट से, थर्टीन पॉइंट फाइव, सिंपल।
ठीक है, इजी है, कोई दिक्कत नहीं है। फॉर्मूला याद है और फॉर्मूले में भी ऐसी mean में कोई बहुत बड़ी, बहुत बड़ा इसमें डिफिकल्ट कुछ नहीं है, ठीक है। डिस्क्रीट सीरीज और Continuous का तो लगभग लगभग बिल्कुल सेम ही है, बस इसमें क्या है एक्स की जगह हमें मिड वैल्यू से काम करना है और बस हमारा क्वेश्चन इजीली सॉल्व होता चला जाएगा। मैंने आपको पहले ही बोला है statistics में सिर्फ प्रैक्टिस की ज़रूरत है, इसमें कुछ भी ऐसा हिडन कुछ भी नहीं है जो हमें, हम कितना भी प्रैक्टिस कर ले, जैसे होता है मैथ्स होती है, आ, हमारी अकाउंट्स होती है, कितनी भी कोशिश कर ले कोई ना कोई एक ऐसी चीज़ फंसी जाती है जहाँ पर बच्चे अटक जाते हैं, लेकिन statistics में ऐसा कुछ नहीं है, तो अच्छा स्कोरिंग, स्कोरिंग का स्कोप रहता है इस सब्जेक्ट में। तो आप अच्छे से प्रैक्टिस करोगे ना बच्चों, तो यहाँ पर statistics बिल्कुल आप बल्कि कोशिश करोगे कि मैं थ्योरी देखूँ भी नहीं, क्योंकि थ्योरी में काफ़ी लंबे लंबे आंसर्स लिखने पड़ेंगे। तो आप देखोगे कि अगर चॉइस में न्यूमेरिकल दिया है ना तो फटाफट से न्यूमेरिकल करो और जल्दी पेपर ख़त्म करो, आप ऐसे हो जाओगे, ठीक है। बस प्रैक्टिस की ज़रूरत है। तो आई होप बच्चों आपको आज की वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी, पसंद आई होगी, तो प्लीज़ ज़रूर इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आपका कोई डाउट हो, प्रैक्टिस करो तो डाउट भी आएगा और कमेंट में आप ज़रूर डाउट बता भी पाओगे। और इसी तरीके से मेरे चैनल के संग अपना साथ बना के रखें। और अब हम मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में जिसमें हम डिस्कस करेंगे कुछ स्पेशल केसेस होते हैं, जैसे कुछ मिसिंग वैल्यूज़ होती हैं तो वो कैसे फाइंड आउट करनी है mean के कैलकुलेशन में। और फिर इसके अलावा जैसे क्लास इंटरवल में अलग अलग केसेस होते हैं, जैसे हमने पहले भी देखा है open end, more than, less than, unequal, equal distribution, तो वो वाले कैसे सॉल्व करते हैं वो भी हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में जल्द अच्छे से समझेंगे, ठीक है। तो अब मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, अपना ध्यान रखें अच्छे से। Thank you.